हमारे समाज में ऐसी औरतें या लड़कियां कम नहीं हैं जो अपने किसी न किसी हथकंडे से मर्दों को पाकर ही रहती हैं। ऐसी औरतें सोचती हैं कि अगर वे किसी को अपना जिस्म सौंप कर उन्हें मजे दे देंगी तो इससे उनका बिगड़ेगा भी क्या। 24 साल की सुचित्रा अंग्रेजी में एमए और फिर बीएड करने के बाद भी सरकारी टीचर नहीं बन पाई तो उसने तमाम प्राइवेट स्कूलों में टीचर की नौकरी के लिए आवेदन देना शुरू कर दिया। सुचित्रा पिछड़ी जाति की थी, इसलिए उसे बहुत सी जगह रखा ही नहीं गया। जब उसे अपने शहर के स्कूलों में नौकरी नहीं मिल पाई तो उसने गांवों के निजी स्कूलों में आवेदन भेजना शुरू कर दिया था। वहां ऊंची जाति की औरतें नौकरी के लिए नहीं जाती थीं। जब अपने शहर से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर एक कस्बेनुमा गांव के निजी स्कूल में नौकरी मिली तो सुचित्रा ने उसे स्वीकार कर लिया था। स्कूल के मैनेजर ने सुचित्रा के रहने का इंतजाम अपने गांव की सेना एक रिटायर्ड अफसर लाखन सिंह के मकान में कर दिया था। पचास साल का मकान मालिक लाखन सिंह अपने मकान में अकेले ही रहते थे। उनका बेटा अपने परिवार के साथ किसी बड़े शहर में रहता था। लाखन सिंह ने अपने मकान के चौक में पानी के लिए बोरिंग लगा रखा था। जब वे नहाते थे तब उनके गठीले बदन को देखकर सुचित्रा का दिल उन्हें पाने को मचल उठता था। एक रात जब लाखन सिंह शौच के लिए जाने लगे तो उन्होंने बेड पर सोती हुई सुचित्रा को झीने कपड़ों में देखा। उनका दिल उसे पाने के लिए मचलने लगा। दस साल पहले उनकी बीवी की मौत हो चुकी थी। उसके बाद उन्होंने किसी औरत से जिस्मानी संबंध नहीं बनाए थे। उस समय सुचित्रा भी जागी हुई थी, पर वे सोती समझ बेड के पास खड़े होकर उस के शरीर को गौर से देखने लगे। अचानक सुचित्रा ने उनकी ओर मुस्कुराते हुए एक मादक अंगड़ाई ली और अपने बेड पर बिठा लिया। सुचित्रा उनसे बोली, आप भी प्यासे हैं और मैं भी प्यासी हूँ, इसलिए अब हम दोनों अपनी अपनी प्यास बुझा लेते हैं। कोई हम पर शक भी नहीं कर सकता है। ये कहते हुए जब सुचित्रा ने उन्हें अपने ऊपर गिराया तो वे भी उस समय अपना आपा खो बैठे। वे उस पर बुरी तरह झपट पड़े। प्यार का खेल खेलने के बाद जब वे दोनों एक दूसरे से अलग हुए तो सुचित्रा उनसे बोली, अच्छी सेहत के लिए सेक्स करना जरूरी होता है, क्योंकि इससे हमारे शरीर की जकड़ी हुई नसें खुल जाती हैं। आप में तो इतनी ताकत है कि मुझे वाकई मजा आ गया। कुछ दिनों के बाद सुचित्रा की एक बाईस साल की सहेली प्रमिला उसके पास रहने आई। उसे पता चल गया कि उसकी सहेली सुचित्रा और अंकल के बीच क्या संबंध हैं। वह भी उनसे मजे लेने के लिए मचल उठी और दूसरे दिन खुद ही उनके पास चली गई। प्रमिला के मादक अंगों को देखकर वे हैरान रह गए थे। उसके बाद वे दोनों सहेलियां उन से खूब मजे लेने लगी थीं। लाखन सिंह ने एक जिगरी दोस्त अमर सिंह को भी अपने पास बुला लिया और उसे भी मजे दिलवाना शुरू कर दिया था। मजे लेने के बाद वे दोनों ही उन्हें खूब पैसे देने लगे थे। एक बार जब सुचित्रा के माँ बाप उससे मिलने गांव आए, तब वे ये जानकर खुश हुए थे कि लाखन सिंह ने उनकी बेटी को अपनी धर्म बेटी बना लिया है, लेकिन उन्हें इस बात की भनक तक नहीं थी कि इस रिश्ते की आड़ में उनकी बेटी सुचित्रा लाखन सिंह के साथ सेक्स संबंध बनाकर मजे ले रही है। सुचित्रा ने जब अपने माँ बाप को लाखन सिंह के दिए हुए रुपए थमाए तो वे उन्हें किसी देवता से कम नहीं समझ रहे थे। यही हाल सुचित्रा की सहेली प्रमिला के माँ बाप का भी था। लाखन सिंह ने न सिर्फ उसे जिस्मानी मजे दिए थे, बल्कि एक लाख रुपए देने के साथ साथ अपने गांव के स्कूल में नौकरी भी लगवा दी थी। ऐसी ही एक और दास्तान शहर में रहने वाले सुनील और उसके मकान में किराए पर रहने वाले मोहन की 20 साल की खूबसूरत बीवी हर्षा की थी। शादी के बाद जब हर्षा पहली बार अपने पति मोहन के साथ शहर में आई तो उसे देखकर उसका मकान मालिक सुनील ऐसा लट्टू हुआ कि वह उसे पाने के लिए बेचैन हो गया। इधर राधिका अपने पति सुनील से बोर हो चुकी थी। उसका दिल मोहन पर आ गया था। एक दिन वह मोहन के कमरे में जाकर बोली, मैं आपकी हर्षा को अपनी छोटी बहन बनाना चाहती हूँ और आपको अपना जीजा। ये सुनकर मोहन उससे बोला, बना लो, इसी बहाने मुझे भी अपनी साली से हंसी ठिठोली करने का मौका मिलेगा और हर्षा भी साली बनकर सुनील जी से हंसी ठिठोली कर लेगी। मोहन ने अपनी नई नई बनने वाली तेईस साल की खूबसूरत साली राधिका को आंख मारी तो वह खुशी से मुस्कुरा उठी। राधिका अपने पति सुनील से बोली, जब हर्षा को मैंने अपनी छोटी बहन बनाकर आपकी साली बना दिया है तो आप इसे अपने साथ ले जाकर इसकी पसंद की खरीदारी कराओ और इसे कुछ खिला पिला कर शहर में घुमा फिरा कर लाओ, इस पर कुछ पैसे खर्च करो। हर्षा से मजे पाकर सुनील ने उसे खूब खिलाया पिलाया और उसकी पसंद की खरीदारी कराई। जब वे दोनों घर पहुंचे तब तक मोहन दफ्तर जा चुका था। राधिका ने हर्षा से पूछा, तुम्हें जीजा जी ने परेशान तो नहीं किया? परेशान तो काफी किया था, पर मैं उस परेशानी को भूल गई हूँ। रात को इनसे फिर मिलूंगी। इन झूठे रिश्तों की आड़ में सेक्स संबंध बनाने की दास्तानें बहुत हैं। आजकल सेक्स संबंध बनाने के लिए लोग किसी से भी अपने रिश्ते बना लेते हैं। दिक्कत तब होती है जब कई मर्दों से संबंध रखने वाली औरत पेट से हो जाती है, तब सारे मर्द उसका साथ छोड़कर भाग जाते हैं।